नमस्कार साथियों, आज का हमारा टॉपिक है कि राजस्थान के कुछ नगरों के प्राचीन नाम और किस प्रकार उनका नाम परिवर्तित हुआ है। तो प्राचीन काल में जो उत्तरी राजस्थान है इसे योद्धे कहते थे, बाद में यही आपके जो है या वाटी कहलाया और वर्तमान में हम इसे गंगानगर के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन ये आएगा कि योद्धे क्षेत्र कौन सा है, तो श्री गंगानगर के आसपास का, या श्री गंगानगर के आसपास के क्षेत्र को प्राचीन काल में क्या कहते थे, तो योद्धे क्षेत्र कहते थे। जांगल के नाम से भटनेर का किला जाना जाता था और बाद में इसका बीकानेर और जोधपुर वाला क्षेत्र इसके अंतर्गत आएगा। अही छत्रपुर बाद में परिवर्तित होकर अहीपुर हुआ और वर्तमान में नागौर। बहुत बार पूछा जाता है कि नागौर का प्राचीन नाम क्या था, तो अही छत्रपुर। गुर्जर जिसे गुरजाना कहा गया और बाद में मंडोर के नाम से मंडोर जोधपुर का नाम। शाकंभरी या जो साबर है इसका बाद में अजमेर हुआ और वर्तमान में क्या नाम हो गया है, अजमेर हो गया है। पहले श्रीमाल स्वर्णगिरी और बाद में चेंज होके गो गोलोर भीनमाल और वर्तमान में क्या हो गया बेटा, बाड़मेर हो गया। तो श्री शुरुआत में इसको श्रीमाल कहते थे, बाद में भीनमाल हुआ, वर्तमान में बाड़मेर हो गया। वल्ल की बात करूं तो वल्ल को दुंगल भी कहते थे, मांड भी कहते थे, आज क्या कहते हैं तो जैसलमेर के नाम से जाना जाता है। और अर्बुद की बात करें तो इसे पहले चंद्रावती भी कहा गया और वर्तमान में क्या नाम आ गया इसका, सरोही आ गया। इसी प्रकार विराट जो था इसे रामगढ़ कहा गया और वर्तमान में क्या कहा जाएगा, जयपुर। सीवी या मेदपाट जो था ये बाद में मेवाड़ हुआ और वर्तमान में उदयपुर और चित्तौड़गढ़ हो चुका है। काठल की बात करें, बांसवाड़ा और डूंगरपुर के आसपास का क्षेत्र, इसे देवलिया कहा गया और वर्तमान में कौन सा क्षेत्र है, ये प्रतापगढ़ का है। पालन की बात करूं तो इसे दसपुर कहा गया और वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है, तो झालावाड़ कहलाता है। इसी प्रकार व्याघ्रवाड़ जो है ये बागड़ हुआ और वर्तमान में बांसवाड़ा और डूंगरपुर का क्षेत्र है आपके। जाबालीपुर इसे स्वर्णगिरी और बाद में क्या परिवर्तित हो गया, जालोर। आलोर बाद में कुरु हुआ और वर्तमान में क्या कहते हो आप इससे, अलवर। इसी प्रकार एक जनपद था सूरसैन, ब्रजभूमि और वर्तमान में भरतपुर का क्षेत्र इसके अंतर्गत आता है। इसी प्रकार जो हाडोती था इसे शुरू में है है के नाम से जानते थे, बाद में हाडोती हुआ, वर्तमान में कोटा बूंदी कहलाता है। बैराड़ जो है इसका परिवर्तित नाम विराट हुआ और वर्तमान में अलवर और भरतपुर का क्षेत्र इसके अंतर्गत आता है। तो ये कुछ नगरों के प्राचीन नाम आपके थे।